नमस्कार सौगत है आपका न्यूजबन 11 में मैं हूँ आपके साथ कृतिका बिहार में कोरोना मरीजों की संख्या तेजी से बढ़ रही है आपको बता दू कि बिहार में कोरोना संक्रमीतों का आकड़ा 2166 हो गई है हलाकि मरने वालों की संख्या इगारा है बढ़ता कोरोना का कहर राज सरकार को चिंता में डाल दिया है वहीं कोरोना काल में सियम नितीज कुमार अपनी जनता के साथ खड़े नजर आ रहे हैं कई राहत का एलान भी कर रहे हैं इसको लेकर मुख मंत्री नितीज कुमार लगातार बैठके भी कर रहे हैं और अधिकारियों को निर्देश भी दे रहे हैं इसी करम में सुक्रबार को मुख मंत्री राहत कोश में नयाइसी परिशत की बैठक हुई मुखमंत्री नितीज कुमार की अध्यच्चता में हुई बैठक का फैसला लिया गया की कोरोना वाइरस के संक्रमन से जिन लोगों की मौत हुई उनके परीजनों को 4 लाग का मुआपजा दिया जाएगा बता दे कि सुक्रवार को मुखमंत्री राहत कोस के नियाईसी परिशर की 20 भी बैठक हुई 24 मुद्दो पर विस्तार में चर्चा किया गया इसी दोरान बिहार सरकार ने मुखमंत्री बिशेश सहायता योजना के तहट अब तक 20.28 लाग प्रवासियों के खाते में एक एक हज रयस्थल बनाये जाने की प्रकिर्या भी सुरू हो गई है वही कालाजार उन्मुलन के लिए प्रतियक पिडित को 6600 रुपे दिये जा रहे हैं और साथ ही मुक्त कराये जा रहे हैं हर बाल स्रमिक को पुनरवास के लिए 25,000 की मदद भी दी जा रही है बदादे की बिहार मे कोरोना से 179 नए मरीज मिले हैं इसके साथ ही राज में कोरोना संक्रमितों की संख्या 2166 हो गई है कोरोना संक्रमन के मामले में तेजी से बढ़ते आकडे आधार पर अब बिहार पंजाब को पीछे छोड़ते हुए बिहार कोरोना वाइरस से प्रभावित टॉप राज्यों में आ गया है हाँ टॉप दस राज्यों में बिहार सामिल हो गया है पिछले दो दिनों के आकडे देखे तो कुल 390 मरीज नए मरीजों की पहचान हुई है इससे सबसे अधिक पटना के 186 मरीज है इसके साथ ही एक एहम जानकारी है कि अब तक 239 लोगों को अस्पताल से पहचान हुई है इनमें सबसे अधिक पटना के 186 मरीज है इसके साथ ही एक एहम जानकारी है कि अब तक 629 लोगों को अस्पताल से छुट्टी दे दी गई है जबकि 11 लोगों की मौत हो चुकी है सुक्रवार को जिन जिलों में सबसे अधिक मामले आये हैं उनमें मदूवन के 34, बेगु सराई के 20, गोपाल गंज के 8, सारन के 6, नवादा के 3, बैसाली और अर्वल के एक-एक मरीज कोरोना वाइरस से संक्रवित पाए गए हैं इसके अलावा समस्तिरपूर के 10, पुर्वी चमपारन में 6, पस्चिम चमपारन में 5, मुझपरपूर में 5, कटिहार मे भी पॉजेटिव मरीज मिले हैं, बिहार जारखन की तमाम खबरों के लिए बने रहें, न्यूजबन 11 के साथ, नमस्कार बिहार और जारखन की तमाम खबरों के लिए हमारी यूटीब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दवाना ना भूलें